दोस्तों नमस्कार, आपकी सफलता ही मेरा मिशन है और GYANKOSH Education पर आपका अभिनंदन है। दोस्तों आप यहां से जान ही रहे हैं कि आपके अपने चैनल GYANKOSH Education से UPTET या फिर CTET का कंप्लीट कोर्स तैयार करवाया जा रहा है। यहां से आपको लेक्चर वीडियो भी मिल रहा है और साथ ही साथ स्पेशल प्रैक्टिस सेट हर एक टॉपिक पर आधारित, मतलब जो भी आपके सिलेबस के अनुसार जो टॉपिक है उस हर एक टॉपिक पर आपको प्रैक्टिस सेट मिल रहा है। आप इस वीडियो को देखने के पहले इसी वीडियो के डिस्क्रिप्शन में यूपी टीजीटी और UPTET और CTET का Playlist है, उस Playlist में जा कर के आप जो भी वीडियो है आप उसको देख लीजिएगा। और यहाँ से अगर आप कंप्लीट कोर्स प्राप्त करना चाहते हैं वो भी फ्री में, तो इस चैनल को आप सब्सक्राइब कर लीजिए, लाइक और शेयर अधिक से अधिक अपने दोस्तों के पास कीजिए। और अगर आप पीडीएफ प्राप्त करना चाहते हैं तो बहुत सारा पीडीएफ हमारे टेलीग्राम चैनल पर है, आप जाइए उस टेलीग्राम चैनल को ज्वाइन कर लीजिए और वहाँ से बहुत सारा पीडीएफ आपको मिल जाएगा। और जो प्रैक्टिस सेट मैं पढ़ा रहा हूँ, आपको लगता है कि इस प्रैक्टिस सेट का पीडीएफ आपको चाहिए तो कमेंट बॉक्स में कमेंट करके हमें अवश्य बता देंगे। जब कमेंट करके हमें बता देंगे तो मैं पीडीएफ तैयार करके अपने टेलीग्राम चैनल पर अपलोड कर दूंगा, आप वहां से प्राप्त कर सकते हैं। ठीक है, तो चलिए हम लोग आज जो प्रैक्टिस सेट पढ़ेंगे यह स्पेशल रस पर आधारित है, ठीक है ना। रस से आपके दो तीन प्रश्न अवश्य आते हैं, तो इस प्रैक्टिस सेट को पूरा देखिए, उसके बाद फिर आपको यहाँ से लगेगा कहाँ इसमें से दो चार प्रश्न तो अवश्य मिल जाएंगे। पहला प्रश्न है, अस्थायी भाव की कुल कितनी संख्या होती है? तो आप अच्छी तरह जानते हैं अस्थायी भाव की संख्या कितनी होती है, नौ। नौ रस होते हैं और नौ उसके क्या होते हैं, अस्थायी भाव होते हैं। शांत रस का अस्थायी भाव क्या है? तो शांत रस का अस्थायी भाव होता है दोस्तों निर्वेद होता है। क्या होता है? निर्वेद। ठीक है। तीसरा देखिए, श्रृंगार रस का स्थायी भाव क्या है? तो आपका श्रृंगार रस का स्थायी भाव है रति। ठीक। चौथा देखिए, विस्मय अस्थायी भाव किस रस में होता है? विस्मय, तो आपका चार का हो जाएगा सी, अद्भुत, यानी विस्मय अस्थायी भाव जो है कि अद्भुत है, ये उसका अद्भुत रस में है विस्मय अस्थायी भाव। पांचवा देखिए, किलक अरे मैं नेह निहारूं, इन दांतों पर मोती वारूं, इस पंक्ति में कौन सा रस है? तो इसमें जो है कि देखते ही लग रहा है कि किसी बच्चे के मतलब जो दांत, मोती रूपी जो दांत है उसका वर्णन किया गया है किलकारी करते हुए बच्चे का, तो जाहिर सी बात है इसमें वात्सल्य रस दिख रहा है। यही आपका उत्तर हो जाएगा। आइए छठवां देख लिया जाए। अति मलिन वृषभानु कुमारी, अति मलिन वृषभानु कुमारी, तो इसमें कौन सा रस है ये पूछ रहा है, ठीक है। पूरा अगर है तो अधोमुख रहती उरद नहीं चितवती, ज्यो गथ हारे थकित जुआरी, छूटे चिहुर बदन को मिलाने, ज्यो नलिनी हिमकर की मारी। तो इसमें कौन सा रस आपको दिख रहा है? तो इसमें वियोग श्रृंगार दिख रहा है, यानी विप्रलम्भ श्रृंगार दिख रहा है, क्योंकि जब कृष्ण मथुरा चले जाते हैं तो वृषभानु कुमारी अर्थात राधिका जी के साथ साथ सभी गोपिकाएं, सभी ग्वाल बाल हताश उदास हो जाते हैं। तो इसमें जो है, चूंकि <clears throat> Radhika Shri Krishna से प्रेम करती थी तो इसमें श्रृंगार तो है लेकिन वियोग श्रृंगार है, ठीक है ना, विरह का वर्णन इसमें किया गया है। और देखिए सब इंस्पेक्टर परीक्षा 2001 में पूछा गया। हाँ दोस्तों, एक चीज़ मैं कहना आपको भूल जा रहा हूँ, जो भी आपको यहाँ प्रैक्टिस सेट मिलेगा वह किसी न किसी परीक्षा में पूछा गया रहेगा। दाहिने साइड में उस किस परीक्षा में किस समय पूछा गया आप उसको देख, देख सकते हैं। मेरे कहने का तात्पर्य है कि हर एक प्रश्न बहुत ही इंपॉर्टेंट है, बस एक लाइन में यही कहना चाहता हूँ। सातवां देखिए, सर्वश्रेष्ठ रस किसे माना जाता है? तो श्रृंगार रस को सर्वश्रेष्ठ रस माना जाता है, जिसको रसराज भी कहते हैं। आठवां, कवि बिहारी मुख्यतः किस रस के कवि हैं? तो ये श्रृंगार रस के कवि हैं मुख्यतः। ठीक, आगे बढ़िए। मेरे तो गिरधर गोपाल दूसरों न कोई, जाके सिर मोर मुकुट मेरो पति सोई, इसमें कौन सा रस है? तो नौ का आपका हो जाएगा बी, इसमें श्रृंगार रस है। यह मीराबाई का दोहा है, पद है। आइए दसवां देखिए, शोभित कर नवनीत लिए घुटुरन चलत रेणु तन मंडित मुख दधि लेप किए, इस पंक्ति में कौन सा रस है? तो इसमें भी आप देख रहे हैं कि घुटुरगों के बल चलने वाले श्री कृष्ण के सौंदर्य का वर्णन किया गया है, तो इसमें क्या है आपका वत्सल रस, माने वात्सल्य, ठीक है ना।
ग्यारह देखिए दोस्तों, वीडियो अगर अच्छा लग रहा है और आप इस चैनल से कंप्लीट कोर्स प्राप्त करना चाहते हैं तो इस चैनल को अवश्य सब्सक्राइब कर लीजिए और अपने दोस्तों के पास अधिक से अधिक शेयर कीजिए और लाइक कीजिए। ग्यारह देखिए, रसोत्पत्ति में आश्रय की चेष्टाएं क्या कही जाती हैं? तो ग्यारह का आपका हो जाएगा सी, अनुभाव। रस की उत्पत्ति में आश्रय की जो चेष्टाएं होती हैं उस, उसको हम क्या कहते हैं? अनुभाव कहते हैं। ये बहुत इंपॉर्टेंट है, इस ये बहुत इंपॉर्टेंट है, आप इसको बढ़िया से तैयार कर लीजिएगा। बारह देखिए, ट ठ ड ढ वर्णों का प्रयोग के संबंध में संबंध काव्य के किस गुण से है? तो इसमें जो है बारह का आपका हो जाएगा बी, ओज गुण में इस तरह के वर्ण का प्रयोग होता है। बाकी माधुरी में इस तरह का ट ठ ड ढ इत्यादि, मतलब कठोर वर्ण, इसको कठोर वर्ण बोलते हैं, तो कठोर वर्णों का प्रयोग माधुरी में नहीं होता है, प्रसाद में भी नहीं होता है, या ओज में ही होता है। आगे देखिए, माधुर्य गुण का किस रस में प्रयोग होता है? माधुर्य गुण का किस रस में प्रयोग होता है? तो दोस्तों श्रृंगार रस में माधुर्य गुण का प्रयोग होता है। चौदहवां देखिए, प्रियपति वह मेरा प्राण प्यारा कहाँ है, दुख जलनिधि में डूबी का सहारा कहाँ है? तो चौदह का आपका हो जाएगा सी। इसका कौन सा अस्थाई भाव पूछ रहा है? इन पंक्ति का अस्थाई भाव कौन सा है? शोक। तो ये चूंकि करुण रस का है, ये ये पंक्ति जो है किस रस का है? ये करुण रस का है। तो करुण रस का जो अस्थाई भाव होगा क्या होगा? शोक होगा। पंद्रह देखिए, रस कितने प्रकार के होते हैं? तो अगर अस्थाई भाव नौ प्रकार के होते हैं तो आपके रस भी कितने प्रकार के होंगे? नौ प्रकार के होते हैं। हालांकि बाद में दो रस और जोड़े गए, ठीक है ना, एक है शांत भक्ति, सॉरी एक है भक्ति रस और एक है वात्सल्य रस, वात्सल्य, ऐसे। तो इस तरह से जोड़ करके कुल ग्यारह हो जाता है। लेकिन ये जो है कि नौ ही माने जाते हैं, यही प्रामाणिक है, और अगर आएगा तो आप नौ को ही टिक करेंगे। मैं आपकी जानकारी के लिए बता दिया हूँ। सोलह देखिए, ऊधो मोहिब्रज बिसरत नाही हंस सुता की सुंदर कगरी द्रुमन की छाही। द्रुम कुछ यहाँ छूटा हुआ है, यहाँ कुछ एक शब्द छूटा हुआ है, द्रुम कुंजन की छाई कुछ ऐसे होना चाहिए। तो चलिए इससे मतलब नहीं है। इन पंक्तियों में कौन सा रस है ये पूछ रहा है, इन पंक्ति में कौन सा रस है? तो सोलह का आपका ये हो जाएगा श्रृंगार रस ही है।
ऊधो मोहि ब्रज बिसरत नाही। माने श्रृंगार रस में हालांकि यह एक तरह से कहा जाए तो वियोग श्रृंगार है, लेकिन वियोग श्रृंगार का ऑप्शन कहीं दिया नहीं है, इसलिए आप श्रृंगार रस को ही टिक करेंगे अगर ऐसा प्रश्न आ जाता है तो, क्योंकि यह अपने मित्र उद्धव से श्री कृष्ण अपनी करुणा का मतलब अपने दुख का भाव प्रकट करते हुए कहते हैं कि हे उद्धव, मुझसे ब्रज भूल नहीं रहा है, जो यमुना का सुंदर किनारा है और वहाँ के पेड़ों की जो छाया है वह हमें भूल नहीं रहा है। तो इस तरह से यहाँ श्रृंगार रस तो है, लेकिन इसके अंतर्गत वियोग श्रृंगार है, अतः यहाँ वियोग श्रृंगार नहीं दिया, इसलिए आप श्रृंगार रस ही करेंगे, ठीक है ना। सत्रह देखिए, हिंदी साहित्य का नौवां रस कौन सा है? हिंदी साहित्य का नौवां रस कौन सा है? तो आपका सत्रह का हो जाएगा कि शांत रस सबसे अंतिम रस है, वही आपका नौवां रस है। हालांकि भरत मुनि आठ ही रस को मानते हैं, ठीक है ना। शांत जब जुड़ गया तो नौ रस हो गया। आगे देखिए अठारह, अठारह है, उस काल मारे क्रोध के तन कांपने उसका लगा मानो हवा के जोर से सोता हुआ सागर जगा। उपयुक्त पंक्ति में कौन सा रस है? तो अठारह का आपका हो जाएगा बी, अठारह का क्या हो जाएगा आपका बी, रौद्र रस है, ठीक है ना। उन्नीस देखिए, वाक्यम रसात्मक काव्यम, वाक्यम रसात्मक काव्यम किसका कथन है? तो उन्नीस का आपका हो जाएगा ए, यह विश्वनाथ का कथन है। बीस, मन की उत्तप्त वेदना मन में ही बहती थी, चुप रहकर अंतर मन में कुछ मौन व्यथा कहती थी, दुर्गम पथ पर चलने का वो संबल छूट गया था, अविचल अविकल वह प्राणी भीतर से टूट गया था। उपयुक्त काव्य पंक्ति में कौन सा रस अभिव्यंजित हो रहा है? तो इसमें आपका क्या हो जाएगा चारों रस में, तो बीस का आपका हो जाएगा सी, इसमें करुण रस दिखाई दे रहा है। इक्कीस देखिए, वीर रस का अस्थाई भाव होता है। वीर रस का अस्थाई भाव क्या होता है? आप अच्छी तरह जानते हैं क्या होता है, उत्साह होता है, ठीक है ना। बाईस देखिए, किस रस को, किस रस को रसराज कहा जाता है? तो दोस्तों श्रृंगार रस को रसराज कहा जाता है। इस तरह से यह एक छोटा सा ही प्रैक्टिस सेट है, लेकिन आपके बहुत काम का है और इसको बढ़िया से बार-बार वीडियो के माध्यम से पढ़ लीजिएगा, या अगर आपको इसका पीडीएफ चाहिए तो आप हमें कमेंट करके बताएंगे, तब हम पीडीएफ तैयार करेंगे, क्योंकि हम पीडीएफ तैयार करें और आप न वहाँ से प्राप्त करना चाहें तो उसका कोई मतलब नहीं होता है मेहनत करने का, ठीक है ना। दोस्तों आप अगर यहाँ से फ्री में सब कुछ प्राप्त करना चाहते हैं, फ्री में पीडीएफ प्राप्त करना चाहते हैं, कंप्लीट कोर्स की तैयारी करना चाहते हैं, आप यहाँ से लेक्चर वीडियो प्राप्त करना चाहते हैं, प्रैक्टिस सेट प्राप्त करना चाहते हैं, इस चैनल को अवश्य सब्सक्राइब कर लीजिए, लाइक और शेयर करते रहिए। आप सबको बहुत बहुत धन्यवाद।